36 साल में पहली बार कंगारुओं की करारी हार। कोहली राहुल का जादू छाया, ऑस्ट्रेलिया घुटनों पर आया। विश्व कप 2023 में team India ने ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हराकर विजयी आगाज कर दिया है। चेन्नई में खेले गए इस मैच में पहले भारत की स्पिन तिकड़ी ने धमाल मचाया तो फिर बल्लेबाजी में विराट कोहली और KL राहुल ने शानदार पारी खेलकर कंगारुओं के छक्के छुड़ा दिए। 36 साल के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब कंगारुओं को शिकस्त का सामना करना पड़ा है। वहीं इस सेंचुरी का यह पहला विश्व कप है जब ऑस्ट्रेलियाई टीम ने अपने पहले ही मैच में हार का स्वाद चखा है। चेन्नई के चेपक स्टेडियम में खेले गए इस मैच में ऑस्ट्रेलियाई टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। कंगारू टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही और बुमराह ने तीसरे ओवर में ही team India को पहला विकेट दिला दिया। इसके बाद डेविड वार्नर और स्टीव स्मिथ ने जरूर कुछ टिककर बल्लेबाजी की, लेकिन स्पिन आक्रमण आने के बाद ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजी बुरी तरह बिखर गई और पूरी टीम उनचास दशमलव तीन ओवर में एक सौ निन्यानवे रन पर धाराशाही हो गई। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से स्टीव स्मिथ ने सबसे ज़्यादा छियालीस रन बनाए। इसके अलावा डेविड वार्नर ने इकतालीस और आखिर में मिशेल स्टार्क ने 28 रन बनाए। भारत की तरफ से ravindrajadeja को तीन विकेट मिले। इसके अलावा दो दो विकेट jaspritbumrah और कुलदीप यादव को मिले। लक्ष्य का पीछा करने उतरे team India की शुरुआत काफ़ी ख़राब रही और उसके शुरुआती तीन विकेट केवल दो रन के अंदर पवेलियन लौट गए। कप्तान रोहित शर्मा, ईशान किशन और श्रेयस अय्यर खाता भी नहीं खोल पाए। इसके बाद विराट कोहली और KL राहुल ने चौथे विकेट के लिए एक सौ चौंसठ रन की साझेदारी कर team India को जीत के मुहाने पहुंचा दिया। कोहली पिचासी रन बनाकर आउट हुए तो वहीं KL राहुल सत्तानवे रन बनाकर नाबाद लौटे। उन्नीस सौ छियानवे विश्व कप के बाद यह पहला मौका है जब ऑस्ट्रेलियाई टीम को पहले ही मैच में शिकस्त का सामना करना पड़ा है। इसके अलावा चेन्नई के मैदान पर यह कंगारू टीम की पहली हार है। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने उन्नीस सौ सतासी में भारत और जिम्बाब्वे को इसी मैदान पर शिकस्त दी थी। इसके अलावा उन्नीस सौ छियानवे में खेले गए विश्व कप में ऑस्ट्रेलिया ने अपने चिर प्रतिद्वंदी न्यूजीलैंड को हराया था। वहीं दूसरी तरफ team India ने लगातार चौथे विश्व कप में जीत के साथ आगाज़ किया है। इससे पहले 2019, 2015 और 2011 में team India ने अपने पहले ही मैच में जीत हासिल की थी। हालांकि 2007 में खेले गए विश्व कप में उसे अपने पहले ही मैच में बांग्लादेश के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था।